हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है, इसको एंड तक देखिएगा, ज़रा सा भी स्किप नहीं करना है। अगर आप स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर देंगे आज की वीडियो में। ओके दोस्तों, तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं जो android के हर फ़ोन में होती है ज़्यादातर। ओके दोस्तों, जो कि बहुत amazing है। थंबनेल देख के समझ के होंगे दोस्तों, थंबनेल से आपको समझ में आ गया होगा कि ये वीडियो किस लिए है। ओके दोस्तों, तो एंड तक देखनी है ये वीडियो। दोस्तों इन केस अगर आपका फ़ोन कहीं खो जाता है, ओके दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ खो, खोने की फ़ोन। ओके दोस्तों, खो जाता है और किसी ऐसे बंदे के हाथ में लग जाता है जो आपका फ़ोन लौटाना चाहता है, लेकिन आपके फ़ोन में लॉक लगा हुआ है तो वो फ़ोन को तो खोल नहीं सकता। लॉक आपने लगाया है सिक्योरिटी पर्पज़ से, लेकिन स्टिल आप चाहते हैं कि वो आपसे कांटेक्ट कर सके, तो आप क्या कर सकते हैं? तो इसके लिए एक सेटिंग android ने प्रोवाइड कराई हुई है जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। ओके दोस्तों, जिसे बोलते हैं owner info. ओके दोस्तों, इसका नाम जैसा कि इंडिकेट करता है owner info, यानी कि मोबाइल का जो ओनर है उसकी इंफॉर्मेशन। ओके ओके दोस्तों, ये एक छोटी सी टेक्स्ट फील्ड होती है, मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। अब क्या करना है दोस्तों, जैसे ही सेटिंग में जाएंगे आपको सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन आता है lock screen का। lock screen पे जैसे ही जाएंगे दोस्तों, lock screen पे जाने के बाद आपको हो सकता है कि अलग-अलग वर्जन में अलग-अलग फ़ोन में ये lock screen किसी में सेटिंग के अंदर हो, किसी में सेटिंग के अंदर सिक्योरिटी में हो, तो ये आप एक बार चेक कर लीजिएगा। lock screen का ऑप्शन हर जगह होता है। ओके दोस्तों, यहाँ पे एक ऑप्शन आता है lock screen owner info. Okay दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पे ये मैंने ऑन किया हुआ है, जहाँ पे मैंने ये नंबर डाला हुआ है please call at one two three four five six seven eight nine zero. इसकी जगह आपको क्या करना है, ये छोटी सी एक टेक्स्ट फील्ड है। टेक्स्ट फील्ड यानी कि टेक्स्ट फील्ड नहीं, <clears throat> टेक्स्ट फील्ड इसमें आप कुछ भी भर सकते हैं। ओके दोस्तों, इसमें आप कम से कम पच्चीस से के पच्चीस से तीस के आसपास कैरेक्टर भर सकते हो, जैसे कि मैंने इतने भर रखे हैं। अब आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे अपना नंबर डाल सकते हैं। जैसे ही नंबर डालेंगे, चलिए कोई भी, जैसे कि आप मान लेते हैं आपका नंबर है, रैंडम नंबर उठा लेते हैं एक, ये नंबर है, ये आपका एक नंबर है। ओके दोस्तों, अब दोस्तों ये क्या होगा, ये जो लिखा हुआ please call at the rate, ये आपके फ़ोन में हर बार दिखाई देगा जब भी आपका फ़ोन लॉक होगा। ओके दोस्तों, जैसे ही लॉक हो जाएगा आपका फ़ोन, लॉक होने के बाद छोटी सी स्क्रीन जो ब्राइट होती है वहाँ पे जाके ये आपका शो होना स्टार्ट हो जाएगा। ओके दोस्तों, ये बहुत amazing फीचर है। जैसे ही आप इसे यूज़ करेंगे आपको पता चलेगा। आप अपने फ़ोन की स्क्रीन को बंद कर दीजिएगा। ओके दोस्तों, बंद करने के बाद जैसे ही चालू करेंगे, लॉक नहीं खोलना है आपने। ओके दोस्तों, लॉक नहीं खोलना है, सिर्फ स्क्रीन चालू करनी है। जैसे स्क्रीन चालू करेंगे ये वाला टेक्स्ट आपको स्क्रीन पे दिखाई दे जाएगा।
तो इससे होगा क्या दोस्तों कि इन केस आपका फ़ोन कहीं गिर गया है और कोई बंदा है जो आपका फ़ोन लौटाना चाहता है तो वो आपसे कैसे कांटेक्ट करेगा, क्योंकि लॉक आपका लगा हुआ है तो वो लॉक भी नहीं खोल पाएगा। ओके दोस्तों, लॉक तोड़ पाएगा तो सारी डिटेल गायब हो जाएंगी, वो आपको कॉल नहीं कर पाएगा। तो ये एक ऐसा फीचर है जो android प्रोवाइड कराता है, इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। क्या कर सकते हैं आप, यहाँ पे किसी ऐसे बंदे का नंबर डाल दीजिएगा जो आपका रिलेटिव हो। ध्यान रखिएगा इसमें आपका वो वाला नंबर नहीं डालना है जो आपके इस फ़ोन में है, क्योंकि इन केस अगर ऐसा होगा तो वो बंदा किसी अदर फ़ोन से अगर फ़ोन करेगा तो आपका ये फ़ोन ही रिंग करना स्टार्ट हो जाएगा। तो किसी रिलेटिव का नंबर डालना है, मैं भी यहाँ अपने रिलेटिव का नंबर ही डालूंगा। इन केस अगर मेरा फ़ोन कहीं पे गिर जाता है या फिर ऐसे बंदे के हाथ में लग जाता है जो मुझे लौटाना चाहता है तो वो उस नंबर पे कॉल कर सकता है। तो ये एक तरीके के छोटा छोटा सा स्टेप है आप अपने फ़ोन को प्रोटेक्ट करने के लिए, थेफ्ट या फिर हो सकता है गिरने से बचाने के लिए। गिरने के बाद अगर आपको लगा फ़ोन गिर चुका है और फिर आपको लगता है कि आपका फ़ोन नहीं मिलेगा, तो इस स्टेप से हो सकता है माइट भी आपका फ़ोन आपको वापस मिल जाए। ओके दोस्तों, यूज़ करके देखिएगा, काम करती है, बहुत अच्छी ट्रिक है ये, android की एक ट्रिक है ये। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा। ओके दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना तो कतई ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।